दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे सिप्रोफ्लोक्सासिन HCl tablet के बारे में। इस टैबलेट का यूज किन किन बीमारियों में किया जाता है, इस टैबलेट को लेने के बाद मरीज को क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इस टैबलेट की डोज मरीज को कितनी लेनी चाहिए, लास्ट में जानेंगे इस टैबलेट को लेने से पहले आपको क्या सावधानी रखनी होती है। सबसे पहले हम बात करते हैं सिप्रोफ्लोक्सासिन टैबलेट होती क्या है और इसका यूज कब किया जाता है। दोस्तों, सिप्रोफ्लोक्सासिन टैबलेट जो होती है ये एक एंटीबायोटिक टैबलेट होती है। ये आपको 250 mg, 500 mg में मिल जाती है। इस टैबलेट का यूज तब किया जाता है जब आपकी बॉडी में बैक्टीरिया के कारण किस तरह के इन्फेक्शन हो जाते हैं, उस कंडीशन में इस टैबलेट का यूज किया जाता है। जैसे आपको क्या क्या इन्फेक्शन हो सकते हैं, आपको अगर निमोनिया हुआ है, आपको गोनोरिया की समस्या बनी हुई है, टाइफाइड बुखार हो जाता है, आपको दस्त लग जाते हैं या आपको उल्टी लगी हुई है, या आपको त्वचा से जुड़ी, जोड़ों से जुड़ी या आपको पेट से जुड़ी कोई समस्या बनी हुई है। पुरुषों में क्या होता है, उनके प्रोस्टेट में इन्फेक्शन हो जाता है। तो इन सभी कंडीशन में आप सिप्रोफ्लोक्सासिन टैबलेट का यूज कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं इस टैबलेट को लेने के बाद आपको क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। देखो, इस टैबलेट को लेने के बाद आपका जी कच्चा हो सकता है, आपको दस्त लग सकते हैं, उल्टी लग सकती है, स्किन पर आपको लाल चकत्ते पड़ सकते हैं। लेकिन ये साइड इफेक्ट जो होते हैं दोस्तों कुछ समय के लिए होते हैं। इसमें आपको किसी तरह की इनको खत्म करने के लिए कोई मेडिसिन की जरूरत नहीं होती, कोई यानी कि आपको मेडिकल सेवा की जरूरत नहीं होती। ये अपने आप जो साइड इफेक्ट होते हैं अपने आप ठीक हो जाते हैं। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि आपको ये साइड इफेक्ट लंबे समय तक दिख रहे हैं तो आपको तुरंत इस दवा को छोड़ देना है और अपने डॉक्टर्स को इस बारे में जरूर बताना है। दोस्तों, अब बात करते हैं इस टैबलेट की डोज के बारे में। इसकी डोज आपको कितनी लेनी चाहिए। दोस्तों, इस टैबलेट की जो डोज होती है वो पेशेंट की कंडीशन के अनुसार ही दी जाती है। पेशेंट की कंडीशन क्या है, उसको किस तरह की समस्या बनी हुई है, क्या उसकी एज है और क्या उसकी कंडीशन है, तो इस कंडीशन पे आप पेशेंट की डोज देते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं इस टैबलेट को लेने से पहले आपको क्या वार्निंग दी जाती है। देखो, जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं या स्तनपान करा रही हैं, यानी कि जो महिलाएं लैक्टेटिंग है, उनको बिना डॉक्टर की परमिशन के इस दवा को नहीं लेना होता। दूसरी बात, अगर आपको इस दवा से कोई एलर्जी है, जैसे स्किन पर एलर्जी हो जाती है, खुजली होती है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है या आपके शरीर पर कहीं भी सूजन बन रही है, तो भी आपने इस दवा को नहीं लेना है।